नमस्कार दर्शकों, मैं आकांक्षा पिवाल आप सभी का स्वागत करती हूं अभय न्यूज के 16 फरवरी बुधवार दोपहर की बुलेटिन में। आइए देखते हैं अब तक की कुछ खास खबरें।
नारायण कुंज के नाम से पान बिहार में कॉलोनी कर लोगों को चूना लगाने वाले आठ में से चार कॉलोनाइजर के खिलाफ पुलिस ने प्रकरण दर्ज कर लिया है। कागजों पर आधुनिक सुविधा देने का वादा करके लोगों की गाड़ी कमाई लूट ली गई थी। इनमें से चार किशोर साहू, अजय साहू, पुनीत जैन और एक अन्य के खिलाफ प्रकरण दर्ज कर लिया गया है।
दरअसल H and W care market private limited और Regius developers and traders private limited company ने पान बिहार रोड पर 2013 में नारायण कुंज कॉलोनी के निर्माण का सपना दिखाया था। कॉलोनाइजर पुनीत पिता महेंद्र जैन और किशोर साहू ने 24 घंटे पानी, लाइट, 10 बेड का अस्पताल, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स, प्लेग्राउंड, जिम, मंदिर और भी कई अत्याधुनिक सुविधा देने का वादा किया था। फ्रीगंज में ऑफिस खोलकर प्लॉटों को बेचा गया। ढाई सौ रुपए स्क्वायर फीट की दर से 223 प्लॉट बेचे गए, लेकिन 9 साल बाद लोगों को ना तो प्लॉट मिले और ना ही रुपए। कंपनी ने निवेशकों से वादा किया था कि 50 महीने में प्लॉट नहीं देने पर कंपनी निवेश रकम की दो गुना राशि लौटाएगी। कॉलोनाइजर में से एक पुनीत जैन नागझिरी क्षेत्र में भी ऐसा कारनामा कर चुका था। पान बिहार चौकी में दो लोगों ने धोखाधड़ी की शिकायत की थी। इस मामले में जांच के बाद पुलिस ने चार लोगों के खिलाफ धोखाधड़ी का मुकदमा दर्ज कर लिया है। इस मामले में मनोज तिवारी, किशोर कुशवाहा, सुनील खामोरा, दिलीप शर्मा, शेखर राठौर और प्रिया नागर के भी नाम शामिल है। लेकिन फिलहाल पुलिस ने चार लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया है।
मक्सी रोड पर एक नशे में धुत ड्राइवर ने तेज रफ्तार में टैंकर दौड़ाते हुए एक बाइक को टक्कर मार दी। हादसे में एक मजदूर की मौत हो गई, जबकि दूसरा अस्पताल में घायल है।
दरअसल ब्यावरा ताजपुर का रहने वाला बत्तीस साल का हैदर पिता शफी पटेल अपने साथी आशिक शाह के साथ काम समाप्त कर बाइक से घर लौट रहा था। मक्सी रोड पर सामने से आ रहे टैंकर क्रमांक G J one two Z three seven six two ने बाइक को तेज रफ्तार से टक्कर मार दी। हादसे में हैदर दूर फेंका गया और आशिक भी। टक्कर मारने के बाद चालक ने टैंकर भगा लिया, लेकिन वह ज्यादा दूर नहीं जा सका। बंद पड़ी श्री सिंथेटिक फैक्ट्री चौराहे पर बैरिकेड लगे होने से टैंकर को लोगों ने रोक लिया और ड्राइवर की बेतहाशा पिटाई की। ड्राइवर नशे में धुत था, उसे पकड़कर पुलिस को सौंपा गया है। हैदर के शव का बुधवार को अस्पताल में पीएम किया गया। इसके बाद लाश परिजनों को सौंप दी गई। हादसे में आशिक को भी चोट आई है, उसका उपचार किया जा रहा है। बता दें, टैंकर में ट्रांसफार्मर का ऑयल भरा था और वह गुजरात से लखनऊ की तरफ जा रहा था।
श्री महाकालेश्वर मंदिर के गर्भगृह में अब मंगलवार, बुधवार, गुरुवार और शुक्रवार को दोपहर एक से चार बजे तक आम आदमी को निःशुल्क दर्शन होंगे। प्रोटोकॉल दर्शन पर लगने वाला सौ रुपए का शुल्क समाप्त कर दिया है। हालांकि पंद्रह सौ रुपए की रसीद से गर्भगृह में होने वाले एक बार दर्शन की सुविधा बढ़ाकर तीन कर दी गई है।
श्री महाकालेश्वर मंदिर प्रबंध समिति ने ये फैसले कलेक्टर की अध्यक्षता में हुई मीटिंग में लिए। मीटिंग के फैसले के मुताबिक सप्ताह के चार दिन तो आम श्रद्धालुओं को गर्भगृह में प्रवेश करने ही दिया जाएगा। भीड़ ना होने पर अन्य दिनों में भी प्रवेश दिया जाएगा। मंदिर के कर्मचारियों के वेतन में सालाना महंगाई दर के हिसाब से वृद्धि भी की जाएगी। महाशिवरात्रि पर मंदिर समिति इक्यावन हजार दीपक प्रज्वलित करेगी। दीपक जलाने की जिम्मेदारी शयन आरती भक्त मंडल को सौंपी गई है।
रात्रि गश्त के दौरान पुलिस को देखकर भागा बदमाश बाइक चोर निकला। हिरासत में लेकर उससे पूछताछ की जा रही है। बदमाश के खिलाफ और भी आपराधिक प्रकरण दर्ज हैं।
दरअसल कोतवाली पुलिस के हत्थे यह चोर बियाबानी चौराहे पर रात्रि गश्त के दौरान हाथ लगा था। पुलिस को देखकर उसने बाइक दौड़ाई और जब घेराबंदी की तो बदमाश बाइक छोड़कर भागने लगा। दौड़कर उसे पकड़ा और जब दबोचा तो पता चला कि वह बाइक चोर है। दरअसल वह शास्त्री नगर में रहने वाले मयंक पिता जगदीश लोधी की बाइक चुराकर भाग रहा था। मयंक ने बाइक क्रमांक एम पी तेरह एफ एस सतहत्तर साठ घर के बाहर खड़ी की थी। इसे ही नीलगंगा दरगाह के पास रहने वाला अकील उर्फ बबलू पिता शफी मोहम्मद चुरा ले गया था। बदमाश ने बाइक की नंबर प्लेट निकाल दी थी। पुलिस पकड़े गए बदमाश से पूछताछ कर रही है। उससे कुछ और भी वारदातों का खुलासा होने की संभावना है।
वायुसेना में पदस्थ उन्हेल के एक जवान का ट्रेन हादसे में मुंबई में निधन हो गया। वह मुंबई के मलाड स्टेशन पर पटरी पार कर रहे थे। इसी दौरान ट्रेन की चपेट में आ गए।
दरअसल उन्हेल ग्राम बरखेड़ा के रहने वाले वीरेंद्र सिंह पिता फूल सिंह देवड़ा मंगलवार की दोपहर ट्रेन की चपेट में आए थे। वायुसेना में तीन साल पहले उनकी नियुक्ति की गई थी। पहली पोस्टिंग कर्नाटक में होने के बाद हाल ही में उन्हें मुंबई पदस्थ किया गया था। यही पटरी पार करते समय सोमवार को वह हादसे का शिकार हो गए। पार्थिव देह उज्जैन लाई जा रही है।
संत रविदास की जयंती समाज जनों ने धूमधाम से मनाई। संत श्री को समाज जन ने याद किया। इस मौके पर वृंदावनपुरा स्थित अहिरवार गुरुद्वारे में संतों और समाज जनों का सम्मान किया गया।
माघी पूर्णिमा पर संत रविदास जयंती का उत्साह समाज जन में दिखाई दिया। वृंदावनपुरा स्थित संत रविदास गुरुद्वारे में बड़ी संख्या में लोग उपस्थित हुए। कार्यक्रम में संत उमेश नाथ शामिल हुए तो सीएम शिवराज सिंह चौहान वर्चुअली शामिल हुए। समाज के गणमान्य जनों का अभिनंदन किया गया। इस मौके पर वृंदावनपुरा से रैली निकाली गई। शहर के प्रमुख मार्गों से होती हुई रैली निकास चौराहा, सती गेट होते हुए रामघाट पहुंची। समाज के पवन सिरोंजा ने बताया कि संत रविदास की जयंती पर रैली का आयोजन किया गया था। इससे पहले समाज में कार्यक्रम हुआ और प्रसादी का वितरण किया गया।
उपलक्ष्य पर आज हम लोगों ने यहाँ से वृंदावनपुरा से रैली निकालेंगे, वाहन रैली। उसमें सभी समाजजन रहेंगे जो बाबा साहब के विभिन्न अनुयायी है और विभिन्न विभिन्न मार्गों से निकलकर वो रामघाट पर बाबा साहब के यहाँ पे पहुँचेंगे।
अनुयायी और रविदास समाज के अनुयायी। कौन सी जयंती आज किस तरीके से उसको अच्छी तरह से मनाया जा रहा है?
रवि छः सौ पैंतालीस छः सौ पैंतालीस जयंती है रविदास महाराज जी की।
जयंती है। आज के दिन संत शिरोमणि रविदास जी जयंती के उपलक्ष्य में आज उनके जन्म दिन के अवसर पर आज विशाल वाहन रैली का आयोजन रखा गया है। सभी युवा संगठनों ने, वृंदावनपुरा युवा संगठनों ने जी, इन सभी लोगों का सब सहयोग रहा है। इनके सहयोग से ही हम विशाल वाहन रैली निकाल रहे हैं और ये शहर के विभिन्न मार्गों से निकलकर रामघाट पे समापन इसका होगा।
तो आपने देखा अभय न्यूज का आज का बुलेटिन। अगर खबरों को लेकर आपके पास कोई फीडबैक हो तो हम तक जरूर पहुंचाएं। कल फिर मिलेंगे इसी समय। नमस्कार।